जीवन एक गूढ़ पहेली, जितना इसका अर्थ खोजो रहस्य उतना ही गहराता है। मनुष्य बार-बार सोचने पर विवश हो जाता है कि जीवन में आखिर दुख आते ही क्यों हैं। अगर मनुष्य को दुख ही भोगने हैं तो फिर जीवन का अर्थ क्या है? जीवन के प्रारंभ में भी मनुष्य असहाय, लाचार और अंत में भी असहाय, लाचार। आखिर इस जीवन का सार क्या है? क्या मतलब है जीवन का? लेकिन आज तक कोई ऐसी साइंस नहीं आई जो इंसान के दुख दूर कर सके। अगर कोई ऐसा ज्ञान या विज्ञान है तो वो कहाँ है? क्या कोई ऐसा इंसान है जो इस विज्ञान के बारे में जानता है? अगर ऐसा इंसान है तो वो कौन है, कहाँ है? मेरे लिए जीवन के रहस्य और उद्देश्य को जानना उतना ही जरूरी है जितना कि जीवन को जीना। इसलिए मैं निकल पड़ा ऐसे व्यक्ति की खोज में। बहुत से ऋषि मनीषियों से मंत्रणा की, विद्वानों से मुलाकात की, लेकिन प्रश्नों का उत्तर नहीं मिला। इस यात्रा में बहुत से लोगों ने बताया कि आपके प्रश्नों के उत्तर ज्योतिष के महाज्ञानी, विश्वविख्यात ज्योतिषाचार्य, Lal Kitab विशेषज्ञ Pt G D Vashist ही दे सकते हैं। उनमें कितना महारत है, उनके पास ज्ञान का कौन सा खजाना है, ये केवल उनसे मुलाकात के बाद ही जाना जा सकता था। इसलिए मैंने उनसे मिलने का निर्णय ले लिया।
श्री Anu kapoor ने Pt G D Vashist जी के कार्यालय में फोन किया और पंडित जी से मिलने की इच्छा जाहिर की। उस समय पंडित जी एकांत में Lal Kitab पर गहन शोध कार्य में व्यस्त थे। श्री Anu kapoor के अनुरोध पर पंडित जी ने उनसे मिलना स्वीकार किया। जीवन के सार और Lal Kitab के रहस्यों के बारे में Pt G D Vashist जी से उनका गहन विचार विमर्श हुआ। प्रस्तुत है वार्तालाप के कुछ अंश।
पंडित जी, मेरे मन में बहुत सारे प्रश्न हैं और ये प्रश्न मुझे हमेशा से परेशान करते रहे हैं। अगर उन प्रश्नों को पूछूँ मैं तो शायद आपको भी परेशान करें या हो सकता है आपको बुरे भी लगे। आज्ञा है?
बेशक।
देखिए पंडित जी, साइंस ने तरक्की की, दुनिया ने तरक्की की, सब कुछ बदल गया, ज्योतिष नहीं बदला। ज्योतिष वहीं का वहीं रहा, जो प्राचीन काल से था वो अभी तक वहीं पे रहा। कभी-कभी तो मुझे लगता है कि ज्योतिष ने इंसान को भ्रमित किया, कंफ्यूज किया है। अगर ज्योतिष की गणना दुख के उपाय, दुख के निवारण बताती है, तो फिर इंसान के जीवन में दुख क्यों है?
जो हमारा पुराना ज्योतिष रहा है वो तो बहुत ही भव्य, बहुत ही आलीशान रहा, लेकिन ये जो हमारे मानसिकता के अंदर जो वंशवाद रहा है उसने आकर के एक बहुत बड़ी कमी बीच में पैदा की। जो ज्ञानी पुरुष थे वो ये चाहते थे कि उनके पुत्र उनके वंश के अंदर ही सिर्फ ये ज्योतिष रहे, लेकिन आगे वंश के अंदर वो मनुष्य भी आए जिन्होंने ज्योतिष तो सीखा नहीं लेकिन किया। अब उसी का नतीजा ये हुआ कि धीरे-धीरे करके ज्योतिष खत्म होने लगा। लेकिन आज फिर वो समय वापस आया है जब ज्योतिष पूर्ण रूप से Lal Kitab के रूप में निकल करके आया है। और Lal Kitab की खासियत ही एक है कि वो इंसान की समस्याओं को जांचती है, ये बताती है कि तेरे जीवन में ये होगा, और साथ में उसके हल भी देती है कि जो बुरा घटित होने जा रहा है उसको इस प्रकार से तू ठीक कर सकता है। और Lal Kitab पूरी तरह से सक्षम है हर किसी को सुख प्रदान कर सके, मात्र एक थोड़े से उपाय और जीवन को वो खुशहाल कर सकती है। अब ज्योतिष भी मॉडर्न साइंस के साथ में पूरे का पूरा आगे बढ़ रहा है।
मत कर अपने हाथों की लकीरों पे गुमा। पंडित जी शेर मुलायजा फरमाइएगा, इस शेर में ही मेरा प्रश्न छुपा हुआ है।
बेशक ठीक है जी।
<laughs> मत कर अपने हाथों की लकीरों पे गुमा, नसीब तो उनका भी होता है जिनके हाथ नहीं होते।
हम्म, वाह। <laughs>
नसीब लिखा जा चुका है। कहते हैं ना कि ईश्वर ने जो लिख दिया वो लिख दिया, उसे कोई चेंज नहीं कर सकता है।
बिल्कुल।
जब नसीब को कोई चेंज नहीं कर सकता है तो फिर इसमें Lal Kitab दुखों को दूर करने के लिए, नसीब को चेंज करने के लिए किस तरह से मददगार साबित होगी?
अनु जी, आपने बहुत बड़ा सत्य कहा है कि जो ब्रह्मा जी ने लेख लिख दिए, इंसान के पैदा होते ही जो उसके लिए सब कुछ लिखा गया वो बदला नहीं जा सकता। लेकिन अगर यही सोच, यही मानसिकता हम बना करके अगर चलते तो जो लोग पहले प्लेग से मर जाया करते थे, जो लोग पहले टीबी से मर जाया करते थे, इतनी छोटी-छोटी बीमारियों से ही मर जाया करते थे, आज उनके लिए ये इतनी बड़ी दवाइयां कहां से बनती? Lal Kitab ने यही काम तो किया है। आपके ऊपर मुसीबतों की बारिश होने लगी है, Lal Kitab उपायों के रूप में आपको एक छाता दे रही है कि आप ये छाता लीजिए, चाहे और कुछ भी हो जाए, आपका शरीर भीगने से बच जाएगा, हो सकता है पांव भीग जाए।
पंडित जी, अगर मेरा जन्म का टाइम मुझे नहीं मालूम या सही नहीं है तो क्या ऐसी स्थिति में भी Lal Kitab मेरी मदद कर सकती है?
बिल्कुल कर सकती है। घर के अंदर आपके भाई बहन हैं, आपके बच्चे हैं, नहीं तो आपका जीवन साथी है, चाहे पत्नी के लिए पति या पति के लिए पत्नी, आप किसी की भी जिसकी भी जन्म कुंडली है, यानी कि जन्म तारीख और समय है, आप उसकी बनवाइए। उसके बीच में आपकी समस्याओं का विवरण निकलेगा और उसके हल भी निकलेंगे। अगर आप उन्हीं की कुंडली के अंदर दिए हुए हलों को कर लेते हैं, उपायों को कर लेते हैं, तो आपका जीवन पूर्ण रूप से सुखद होगा। अनु जी, तरह तरह के दुखी लोग जब मेरे पास आया करते थे, तब मैं माता रानी से मांगा करता था कि माता रानी, कुछ तो ऐसा कोई अमृत होगा जो इन सारे दुखियारों के दुख को दूर कर दे। तब मैं माता रानी से माँगता था कि कुछ मुझे ऐसा दे कि जिससे वाकई में हर दुख का नाश हो जाए। तब शायद माता रानी ने एक मन समस्या दी मुझे, एक दिमाग के अंदर वो विचार दिया कि जिससे ये Lal Kitab अमृत के बनाने का ख्याल मेरे मन में आया और आज वो बन भी गया। और आज बन गया तो माता रानी के अमृत के रूप में ये वाकई Lal Kitab अमृत अब ये घर घर जाकर के वाकई सबके दुख खत्म कर रहा है।
तो पंडित जी, क्या हम ये मान लें कि जिस व्यक्ति ने Lal Kitab अमृत प्राप्त की है, आप आप Lal Kitab अमृत के रूप में उसके जीवन में सदैव उसके साथ बने रहकर उसका मार्गदर्शन करेंगे?
बिल्कुल, और एक ही कामना हमेशा करूँगा, माता रानी सबको सुखी रखे।
Pt G D Vashist जी स्वयं Lal Kitab अमृत के रूप में आपके मार्गदर्शक बनकर आपके घर तक पहुँच रहे हैं। आप भी Lal Kitab अमृत को अपनाइए ताकि आपको फिर से जीवन में दुखों का बोझ न उठाना पड़े, आँसू न बहाने पड़े, किसी के सामने हाथ न फैलाने पड़े।
जीवन में कैसे आगे बढ़ना है, कौन सा रास्ता चुनना है, यह हमें जानना ही होगा। दुख हैं, दुख आएँगे, इन दुखों से कैसे बचना है। Pt G D Vashist से मुलाकात के बाद मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ कि दुखों से लड़ने के लिए, जीवन में आगे बढ़ने के लिए हम सबको एक सहारे की जरूरत है, और वो सहारा है Lal Kitab अमृत। Lal Kitab अमृत क्या मिली, मानो मिल गई मां। Lal Kitab अमृत क्या मिली, मानो मिल गया गुरु। ये मां और गुरु तुम्हें जीवन में ठोकरें खाने से बचाएँगे, तुम्हें जीवन में भटकने से बचाएँगे। तुम जीवन में ना कभी भटकोगे, ना कभी ठोकरें खाओगे, और तुम्हारा जीवन अचानक खिलखिलाकर मुस्कुराकर कहने लगेगा कि बस अब दुख और नहीं, बस अब दुख और नहीं।